राज कुंद्रा का नाम इन दिनों क्यों मीडिया में छाया हुआ है, ये हमें आपको बताने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन भोजपुरी से उनका क्या कनेक्शन है, ये हमें आपको बताने की ज़रूरत है। जी हाँ, राज कुंद्रा ने भोजपुरी पे एक कलंक लगाया है, भोजपुरी के नाम पर एक कलंक लगाया है। और ये वीडियो अंत तक देखिए, आपको पूरा माजरा समझ में आ जाएगा। आपको राज कुंद्रा जैसे कई ऐसे लोग हैं जो भोजपुरीइंडस्ट्री को बदनाम कर रहे हैं, भोजपुरीइंडस्ट्री के नाम पे रोटियां सेक रहे हैं, उनके कई कारनामों के आगे चल के खुलासे होने वाले हैं। तो आइए हम बताते हैं पहले शिल्पाशेट्टी के पतिदेव राज कुंद्रा ने ऐसा क्या किया जिससे भोजपुरीइंडस्ट्री शर्मसार होते होते बच गई। तो आपको बता दें कि इन दिनों राज कुंद्रा के घर, ऑफिस, हर जगह रेड डाली जा रही है और वहाँ से भारी मात्रा में पॉर्न वीडियोस के सीडीज, पेन ड्राइव बरामद किए जा रहे हैं। लेकिन इसके पीछे की कहानी हम आपको बताते हैं। एक्चुअली राज कुंद्रा ओटीटी प्लेटफॉर्म पर इस तरह के वीडियोस को अपलोड किया करते थे और आपको ये भी बता देते हैं कि ये जो वीडियोस हैं उनके लिए बाकायदा शूटिंग की जाती थी। शूटिंग मड आइलैंड में की जाती थी जो कि मुंबई के मलाड में स्थित है। ये एक सुनसान इलाका है, यहाँ पर चौबीसों घंटे शूटिंग चलती रहती है। यहाँ पर कई बंगलों हैं जो किराए पर, लीज पर दिए जाते हैं सिर्फ शूटिंग के लिए ही। तो राज कुंद्रा ने अपने पॉर्न वीडियोस की शूटिंग के लिए एक बंगला भाड़े पे लिया जिसे पर डे अठारह हजार रुपये पे किए जाते थे। और आपको बता दी जाए कि जब राज कुंद्रा की धरपकड़ पुलिस ने की, उसके बाद इस बंगले के मालिक से जब पूछताछ की गई तब ये खुलासा हुआ कि राज कुंद्रा ने उस बंगले के मालिक को ये उन्हें ये बंगला जो है एक महीने के लिए किराए पे चाहिए क्योंकि उन्हें एक भोजपुरी फिल्म की शूटिंग करनी है। ये सारी जानकारी दी है पुलिस को उसी बंगले के मालिक ने, क्योंकि राज कुंद्रा ने उसे इसी इंफॉर्मेशन के तहत वो बंगला किराए पर लिया था। राज कुंद्रा और उनकी जो टीम है उस पे अब और सख्ती बरती जा रही है और इससे एक और चीज़ बाहर आई है सामने। आपको बता दें कि कानपुर में राज कुंद्रा के दो ऐसे व्यक्तियों का खुलासा हुआ है जो यूपी बिहार की लड़कियां जो कि एक्ट्रेस बनना चाहती हैं, जो स्ट्रगल पीरियड में है, उन्हें पॉर्न जैसे वीडियोस में धकेलने का पूरा काम वो दो व्यक्ति कर रहे हैं। जी हाँ, उनका भी खुलासा हुआ है। ऐसे कई स्ट्रगलिंग एक्ट्रेस को पॉर्न के गंदे साइड पे ढकेल दिया जा रहा है सिर्फ और सिर्फ।
राज कुंद्रा के इशारों पर। आप क्या कहना चाहेंगे इन सब के बारे में? क्या पुलिस को और सख्ती से पूछताछ करके और भी राज बाहर लाने चाहिए और राज कुंद्रा पे किस तरह की कार्रवाई होनी चाहिए? भोजपुरी जगत की हॉट और मसालेदार GOSSIP के लिए हमें SUBSCRIBE करना बिल्कुल ना भूलिए।